Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म करेंगे बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। और आज के दिन की शुरुआत एक बहुत ही प्यारे से मोटिवेशनल थॉट के साथ में। और आज का आपका थॉट क्या है बच्चा कि कोशिश हमें हमेशा आखिरी सांस तक करनी चाहिए। या तो आपको क्या होगा, मंजिल मिल जाएगी, और मंजिल ना भी मिले ना तो आप लोगों को एक्सपीरियंस यानी अनुभव जो होगा वो बहुत अच्छा मिल जाएगा। जैसा कि मैं आपसे हमेशा बोलती हूँ कि मंजिल से कहीं ज़्यादा खूबसूरत रास्ते होते हैं, है ना, क्योंकि जब उन रास्तों पर हम चलते हैं तो वो रास्ते जो हमें सिखाते हैं वो हमारी लाइफ का सबसे अच्छा एक्सपीरियंस होता है। तो वो बच्चे जिनका किसी वजह से सिलेक्शन नहीं हो पाता है या जो भी रीज़न होते हैं, तो उन लोगों को कभी भी थक के हार नहीं माननी। जैसा कि मैं आपको डेली अपनी क्लासेस में बताती हूँ कि बच्चा आपके अल्वा एडिसन जिन्होंने इतना बड़े आपकी चीज़ की खोज की, बल्ब का आविष्कार किया, 999 बार वो माना जाता है कि आपके अपने एक्सपेरिमेंट में फेल हुए थे। तो इतने बड़े साइंटिस्ट जब इतनी फेलियर को फेस कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, हम तुम तो बहुत छोटे हैं उनके सामने। ठीक है, चलिए बच्चे अपने दिन की शुरुआत करते हैं। और आज की क्लास का आपका पहला क्वेश्चन क्या है बच्चा, एक बार जरा देखते हैं स्क्रीन पर कि आज की क्लास का आपका पहला क्वेश्चन क्या रहेगा। बल गुणनफल होता है, बताइए। एंड होपफुली कि बच्चा आप लोगों को मेरी क्लासेस अच्छी लगती होंगी, सो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। बहुत ही इजी और बेसिक क्वेश्चन रहेंगे, कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी रहेंगे, but you have to subscribe the channel, share the classes and like the video. Okay, बल गुणनफल होता है, बताइए आपका बल जो होता है बच्चा, फोर्स जो होता है वो आपका बेसिकली किस किस का गुणनफल होता है। तो F is equals to M into A, F is equals to M into A यानी कि द्रव्यमान और त्वरण का, किसका बच्चा, द्रव्यमान और त्वरण का आपका जो बच्चा बल है वो बेसिकली गुणनफल होता है। जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में, उसके शरीर में उपस्थित, उसके शरीर में उपस्थित पदार्थ की मात्रा में परिवर्तन होता है, भार घट जाता है तथा मात्रा अपरिवर्तित रहती है। भार में परिवर्तन होता है, मात्रा तथा भार दोनों में कमी होती है। बताइए, यदि आपको मैं यहां से चंदा मामा पर लेकर जाऊं, है ना, और चंदा मामा पर जाने के बाद में आपके शरीर में क्या होगा, क्या आपका द्रव्यमान और भार दोनों बदलेंगे, दोनों में से कोई एक बदलेगा या दोनों में कमी आ जाएगी? सोच समझ के आंसर करेंगे थोड़ा सा, बताइए। मैम दोनों बढ़ जाएंगे। चलिए एक दो बच्चों का आंसर आया मैम दोनों बढ़ जाएंगे। एक बात बताइए, आपके चंदा मामा पर क्या है? चंदा मामा पर जो आपकी ग्रेविटी है वो हमारी धरती माता की वन बाई सिक्स है, बोलो हाँ कि ना? ठीक है जी, आपकी धरती माता की वन बाई सिक्स है कि नहीं है? यानी मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया कि बेटा यहां पर तुम्हारा वजन 100 किलोग्राम है, ध्यान से सुनना, यहां पर तुम्हारा वजन 100 किलोग्राम है, तो बताइए चंदा मामा पर तुम्हारा वजन कितना होगा?
यहां पर तुम्हारा वजन 100 किलोग्राम है तो बताइए चंदा मामा पर तुम्हारा वजन कितना होगा। या फिर एक और चीज, यहां पर तुम्हारा द्रव्यमान 100 किलोग्राम है तो बताइए चंदा मामा पर तुम्हारा द्रव्यमान कितने किलोग्राम होगा। Ma'am CRPF tradesman complete foundation batch join किया है, बट अभी तक करने से new foundation we will be let you know of schedule classes क्यों आ रहा है बेटा? इसलिए क्योंकि वो बैच अभी आपका स्टार्ट नहीं हुआ होगा, that's why, है ना, इसलिए आ रहा होगा बच्चा। 50 by 3, 50 by 3, 50 by 3, as usual जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था आप सबका आंसर। एक बात बताइए भैया, किलोग्राम किसकी यूनिट है बताना जरा। किलोग्राम किसकी यूनिट होती है? क्या किलोग्राम वजन की यूनिट होती है? नहीं, वजन की यूनिट क्या होती है? W is equals to आपका भार क्या होता है भाई? mg होता है। बोलो हाँ के ना, ठीक है। W आपका भार किसके इक्वल होता है? M इंटू जी के इक्वल होता है। तो जब तुम्हें यूनिट किलोग्राम दी हुई है तो या तो तुम्हें वजन निकालना पड़ेगा, यानी तुम्हें भार निकालना पड़ेगा, तब तुम निकाल पाओगे। लेकिन अगर मैंने तुमसे ये बोला है कि यहाँ तुम्हारा द्रव्यमान 100 किलोग्राम है तो चंदा मामा पर भी तुम 100 किलोग्राम के ही रहोगे। समझ आया कॉन्सेप्ट? समझ में आया भाई? मान लिया मेरा वजन यहाँ पर 60 किलोग्राम है, अब अगर मेरे को चंदा मामा पर कोई शिफ्ट कर दे तो ये थोड़ी होगा कि मेरे अंदर के हाथ पैर कम हो जाएंगे या कोई शरीर में तरल पदार्थ कम हो जाएगा, नहीं, एज यूजुअल रहेगा। यानी मेरा मेरा जो आपका द्रव्यमान है वो तो 60 किलोग्राम ही रहेगा, लेकिन कमी किस में आएगी? मेरे वजन में, मेरे भार में कमी आएगी, वो वन बाई सिक्स होगा। समझ में आया? वो बच्चा आपका वन बाई सिक्स होगा। यानी यहाँ यदि मेरा आपका 60 है तो चंदा मामा पर कितना हो जाएगा आपका? पहले तो यहाँ पर वजन निकालना पड़ेगा, पहले यहाँ पर इसको 10 से मल्टीप्लाई करके वजन निकालोगे और फिर इसका वन बाई सिक्स होगा कहां पर बच्चा? चंदा मामा पर। यानी चंदा मामा पर द्रव्यमान जो होता है बच्चा वो आपका वही रहता है, लेकिन वजन में आपके कमी आ जाती है। ठीक है, वजन में बच्चा आपके कमी आ जाती है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा बच्चा वो आपका सही होगा। ओके, चलिए, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान बढ़ता है, घटता है, वही बना रहता है, यह 45 डिग्री अक्षांश तक घटता है। बिल्कुल है बेटा, टीटीई के लिए क्लास डेफिनेटली है। ओके मनीष बताइए। देखो भाई क्या है, ये हमारी धरती माता है, ठीक है। ये अरे भैया आंसर का है आ गया। ये क्या है बच्चा? आपकी धरती माता है, ठीक है, ये आपकी धरती माता। देखो धरती माता जो है ना, हम लोग मानते हैं कि धरती माता, पहले हमने बताया गोल है, है ना। एक वो पोएम सुनते थे ना बचपन में हम लोग की, दादी का चश्मा गोल गोल, मम्मी की रोटी गोल गोल, धरती माता गोल गोल, ऐसे करके जो हमने याद किया था। तो बट एक्चुअली में वो पोएम याद तो करा दी, बट बट जब हम बड़े हुए तो हमें पता लगा हमारी धरती माता गोल ही नहीं है।
फिर हमें पता लगा कि आपकी जो धरती माता है वो कुछ इलिप्टिकल है, दीर्घ वृत्ताकार है। फिर पता लगा नहीं दीर्घ वृत्ताकार नहीं है, कुछ अंडे के शेप की है, है ना। एग क्या होता है, एग कैसा होता है भाई आपका, कुछ कुछ इस तरह से होता है, एक हिस्सा ज्यादा दबा हुआ होता है, है ना। फिर पता लगा कि एग के शेप की है। फिर कुछ समय बाद पता लगा कि नहीं भैया एग के शेप की नहीं है, कहीं से उठी है, कहीं से आपकी बाहर निकली हुई है, यानी राउंड तो बिल्कुल भी नहीं है। यानी कुछ कुछ अगर मैं आपको बताऊं तो कुछ कुछ आलू के शेप की, आप इस तरह से समझ सकते हैं कि पृथ्वी की एक्चुअल जो शेप है वो आपकी कुछ इस तरह से निकल कर आएगी। बात समझ में आई? अब यहाँ पर क्या है, ये हमारी धरती माता, लेकिन इतना पता है कि इक्वेटर की आपकी लंबाई ज्यादा है और पोल्स पर क्या है बच्चा, ये आपकी रेडियस कम है। और जी की जो वैल्यू होती है, आपका जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है one upon R E square के, अर्थ की रेडियस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, बात समझ में आई? तो यहाँ पर बच्चा ये जो है आपका, जो आपकी ग्रेविटेशनल वैल्यू है, जहां पर आपकी रेडियस कम होगी वहां आपका जी का मान ज्यादा होगा। क्वेश्चन पूछा गया है भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हुए, तो ध्रुवों की ओर जाते हुए रेडियस कम हो गई है तो जी का मान बढ़ता है, जी का मान बढ़ता है। <clears throat> ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। शरीर का वजन पृथ्वी की सतह पर सभी जगह एक समान रहता है, ध्रुवों पर अधिकतम होता है, विषुवत रेखा पर अधिकतम होता है, मैदानों की तुलना में पहाड़ियों पर अधिकतम होता है। एक चीज याद रखेंगे, किसी भी क्वेश्चन का आंसर ना आप लोगों के एग्जाम पर भी निर्भर करता है कि आप किस चीज का एग्जाम दे रहे हैं। यदि ये क्वेश्चन आपका एमटीएस में आएगा <clears throat> तो एमटीएस के बच्चों के हिसाब से उनको सिखाया जाएगा कि पृथ्वी पर सभी जगह जी का मान समान रहता है, जो नहीं होता है ना, जो नहीं होता भाई जी की वैल्यू जो हमने निकाली हुई है ना, ये आपका 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये एक एवरेज है, याद रखेंगे, ये आपकी एक एवरेज है, ये फिक्स वैल्यू नहीं है। ऐसा नहीं है कि जी की वैल्यू सभी जगह आपकी अर्थ पर उतनी रहती है, हर जगह ये आपकी बदलती रहती है, ठीक है। लेकिन डिपेंड करेगा, यदि आप रेलवे का एग्जाम दे रहे हैं और आपसे पूछा जाए कि क्या जी की वैल्यू पृथ्वी पर सभी जगह समान रहती है, तो आप बोलेंगे नहीं। लेकिन यदि आप एमटीएस का एग्जाम दे रहे हैं तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यस। वहां पर आपको उस तरह का ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। तो आप किस चीज का एग्जाम दे रहे हैं ये भी आपका निर्भर करता है। सही नॉलेज होना, सटीक नॉलेज होना इज अ डिफरेंट थिंग, लेकिन कौन सा एग्जाम दे रहे हैं ये भी आपको हमेशा अपने दिमाग में रखना होगा। शरीर का वजन बेसिकली पृथ्वी की सतह पर सभी जगह समान तो होगा नहीं, ध्रुवों पर अधिकतम होता है, ओके, विषुवत रेखा पर अधिकतम होता है मैदानों की तुलना में। एक बात बताइए, सेम कॉन्सेप्ट लगेगा, ये हमारी धरती माता, ठीक है, ये इक्वेटर, विषुवत रेखा पर आर की वैल्यू ज्यादा है तो जी का मान कम होगा, यहाँ पर आपकी आर की वैल्यू कम है तो जी का मान आपका ज्यादा होगा। क्वेश्चन दिया हुआ हुआ है कि ध्रुवों पर आपका अधिकतम होगा, ऑब्वियसली जहां पर बच्चा आपकी जी की वैल्यू ज्यादा होगी वहीं पर आपका भार यानी वजन जो होता है बच्चा वो आपका ज्यादा है, ओके।
चलिए, व्यक्ति पृथ्वी की सतह की तुलना में चंद्रमा की सतह पर अधिक ऊंचा क्यों उछल सकता है? बताइए। व्यक्ति पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा की सतह पर अधिक ऊंचा क्यों उछल पाता है? यानी अगर तुम यहाँ 10 फीट कूद पाते हो तो वहां लगभग 60 फीट आप लोग कूद पाएंगे, ऐसा क्यों होता है? बेटा किताब के बारे में अभी तो नहीं बता सकती हूँ, क्योंकि किताब एक्चुअली इसलिए रोकी हुई है कि आपके एग्जाम पैटर्न में कोई चेंज होता है तो नए एग्जाम पैटर्न के आधार पर नई किताबें आपकी बनाई जाएंगी, इसलिए। ओके, चलिए सारे बच्चे आंसर करने की कोशिश करेंगे भाई। अधिक ऊंचा क्यों उछल सकता है? क्योंकि चंदा मामा पर जो आपकी ग्रेविटी है, जो आपका गुरुत्वाकर्षण बल है, वो आपका पृथ्वी की तुलना में पृथ्वी की तुलना में कम होता है, तो हल्का फील होगा, तो आप ज्यादा ऊंचा जंप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं जरा एक बार। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है and I am definitely sure about it कि जो बच्चे मुझसे पहले नहीं पढ़े हुए हैं डेफिनेटली आप इस क्वेश्चन को गलत करेंगे, पक्का मैं आपको श्योरिटी के साथ बोल सकती हूँ। क्वेश्चन क्या है ध्यान से सुनेंगे। 20 किलोग्राम का आपके पास में मैंने कोई आपको एक वजन दिया और मैंने आपको बोला कि आपको इसे जमीन से उठाकर 1 मीटर ऊपर पकड़कर खड़े रहना है, तो बताइए आपने जब 1 मीटर इसको ऊपर पकड़कर आप खड़े हुए हैं, आपके द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? ठीक है, 20 किलोग्राम के वजन को जमीन के 1 मीटर की ऊंचाई पर पकड़े रखने के लिए किया गया कार्य कितना होगा? कार्य का फॉर्मूला मैं आपको बता देती हूँ, work done is equals to F into D. F तुम्हें पहले यहां पर निकालना होगा, डी तुम्हें दिया हुआ है, तो बताइए, चलिए बताइए।
आया किसी का? हाँ आईबी के लिए पढ़ सकते हो, वैसे आपकी साढ़े चार बजे आईबी की अलग से भी क्लास होती है। बता दीजिए मैम, बीस जूल, अरे कुछ था भैया, देखो एक बात बताओ, बीस गुणा एक, ठीक है, आप सबने आंसर लगा दिया बीस जूल। एक बात बताना, पहली बात तो जिन्होंने बीस जूल निकाला है उनका भी गलत है। आपने क्या किया, एफ इंटू डी किया है। मैंने यहाँ तुम्हें बीस किलोग्राम द्रव्यमान दिया है, फोर्स तुम्हें दिया ही नहीं है। फोर्स तो तुम्हें यहाँ पर भी निकालना होगा, फोर्स तुम्हें यहाँ पर निकालना होगा। और यहाँ पर F is equals to क्या होगा आपका, W होगा, यानी आपका वजन होगा, यानी ये भी आपको निकालना होगा M इंटू जी से। M इंटू जी यानी कि 200 गुणा दस, ठीक है, हम G की वैल्यू कैलकुलेशन को आसान करने के लिए 10 ले लेते हैं। तो यहाँ पर ये कितना आ गया आपका 200 न्यूटन। अब अगर तुम इस हिसाब से भी निकालते हो तो भी तुम्हारा आंसर 200 जूल आना चाहिए था, क्योंकि गुणा एक करोगे तो देखो 20 जूल तो किसी भी कीमत पर नहीं आने वाला था, लेकिन तुम लोगों ने देखा क्वेश्चन है, ठीक है, डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया, अपना आ गया आंसर। गलत क्वेश्चन पूछा क्या गया है, उसने आपसे ये नहीं पूछा कि वजन को जमीन से एक मीटर उठाने में कितना कार्य किया गया है। उसने बोला है कि जमीन से एक मीटर उठाकर ऊपर पकड़े खड़े रखने के लिए कितना कार्य किया गया होगा, यानी आप स्टेबल हैं, ठीक है। जैसे मान लिया ये मार्कर है और मैं इस मार्कर को यहां पर ऐसे पकड़कर खड़ी रहूं, तो क्या इसमें कोई डिस्प्लेसमेंट है? इसकी स्थिति में कोई डिस्प्लेसमेंट है? भाई ये नीचे गिर जाए, मैंने इसको नीचे से उठाया और ऐसे मैं इसको पकड़ के खड़ी हो गई, तो क्या इसमें कोई डिस्प्लेसमेंट है? नहीं है, सिंपल सी बात है, नहीं है। अब अगर वो मुझसे ये पूछे कि नीचे से उठाने में ऊपर तक किया गया कार्य कितना है, तब मैं आंसर निकालूंगी। लेकिन जब मैं स्टेबल हूं, मैं इसको पकड़ के चाहे तीन घंटे खड़ी रहूं, चार घंटे खड़ी रहूं, लेकिन मेरा डिस्प्लेसमेंट तो जीरो है। और जब भी कभी आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा तो बच्चा वर्क डन आपका हमेशा जीरो होता है। वर्क डन यानी किया गया कार्य आपका हमेशा क्या होता है बच्चा, जीरो जूल ही होता है। चलिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट देखते हैं जरा एक बार। एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है पर उसे विस्थापित करने में असफल रहता है, तो उस व्यक्ति के द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? तो उस व्यक्ति के द्वारा किया गया कार्य कितना होगा बताइए। जैसे मान लिया मैं यहां से इस दीवार को धक्का देना शुरू करती हूँ, ठीक है, मैं इस दीवार को धक्का देना शुरू करती हूँ, लेकिन ये दीवार अपनी जगह से टस से मस नहीं होगी, तो मेरे द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? तो मेरे द्वारा किया गया कार्य कितना होगा?
बेटा जीरो होगा उसका आंसर। सिंपल सी बात है, कोई कार्य नहीं करूंगी क्योंकि जहां डिस्प्लेसमेंट जीरो वहां आपकी एनर्जी चाहे कितनी भी लग रही हो, चाहे आप इस दीवार को धक्का देते देते मैं चाहे पूरा एकदम पसीने में नहा जाऊं, लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट नहीं कर पाई हूं तो आपका जीरो। अरे सुनो यार, एक बात बताइए, एक एक आपकी लैंग्वेज में मैं आपको समझाती हूँ इस क्वेश्चन को। आप पूरे साल बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, मान लिया आपकी तबीयत खराब हो जाए, कुछ भी हो जाए, है ना, और आपका सिलेक्शन रुक जाए पॉइंट फाइव से या फिर पॉइंट टू फाइव से या एक या दो नंबर से रुक जाए। अब आपके रिश्तेदार आते हैं घर में, ठीक है, हाँ भैया तुम्हारा लड़का भी कर रहा था उस एग्जाम की तैयारी, उसका एग्जाम क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, है ना, तो आपके घर वाले क्या बोलेंगे, कुछ नहीं भाई साहब दो नंबर से रह गया। अच्छा ठीक है, तो उनके लिए तुम्हारा वर्क डन जीरो है। तुमने चाहे पूरे साल कितनी मेहनत की हो, कुछ भी किया हो, चाहे तुम्हारे पास कितनी नॉलेज है, अगर तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो रिजल्ट जीरो, रिजल्ट जीरो। वही बात है, यानी कोई विस्थापन यदि नहीं होगा तो आपका डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, आपका वर्क डन क्या हो जाएगा, जीरो। पीसा की ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती क्यों? पीसा की ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती है, और पीसा कहां पर है आप लोग मुझे ये भी बताएंगे, क्योंकि कुछ समय पहले ये आपका न्यूज में सुर्खियों में काफी रहा था। बताइए पीसा कहां पर है? पीसा की ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती है, बताइए। सिंपल सी बात है। तो क्यों? क्योंकि इसके गुरुत्व केंद्र से होकर जाने वाली ऊर्ध्वा रेखा, ऊर्ध्वाधर रेखा आधार से होकर, आधार से होकर नहीं जाती, इसलिए बच्चा इटली में है, ठीक है, इसलिए बच्चा जो आपकी पीसा की ऐतिहासिक मीनार है वो आपकी कभी भी नहीं गिरती है, ठीक है। अभी इसका कुछ एंगल भी आपका बदल गया है, ठीक है, आधार से होकर, सॉरी आधार से होकर यहाँ पर नहीं है क्या, आधार से होकर जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा बच्चा उसको थोड़ा सा आप करेक्ट कर लेंगे, मैंने शायद बी लगा दिया था, आपका ए रहेगा, क्योंकि इसके गुरुत्व केंद्र से होकर जाने वाली ऊर्ध्वा ऊर्ध्वाधर रेखा आपकी आधार से होकर जाती है, इसलिए वो आपकी कभी भी नहीं गिरती, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट देखते हैं जरा एक बार। जाड़े की रात में अत्यधिक ठंड पड़ने पर पानी की पाइप फट जाती है क्यों? आपने देखा होगा कि जो आपकी जाड़े की रात में या आप फ्रिज में यदि बोतल को रख दें, है ना, अभी जैसे आपकी गर्मियां शुरू हो जाएंगी तो आपकी मम्मी क्या बोलेंगी, आपकी मम्मी क्या बोलेंगी कि भैया अगर तुमने फ्रिज से पानी निकाला है तो पानी की बोतल को जितना पानी पिया है उसको भर के रखना। अब आपका क्या मन करेगा, यार थोड़ा ज़्यादा ठंडा पानी पी लेता हूँ, है ना, ठंडा पानी पी लेता हूँ। तो आपने क्या करा, उस बोतल को उठा के फ्रीजर में रख दिया। अब फ्रीजर में पानी जम गया, आप लग गए इंस्टाग्राम पर रील्स देखने के लिए, है ना। अब निकल गए आपके चार घंटे पाँच घंटे उसी चीज़ में, समय बर्बाद आपका, है ना। जब आपको याद आया, आप देखने गए तो वो पानी की जो बोतल थी उसमें बर्फ जम गया। बर्फ जमने के बाद में जैसे ही आपने बाहर निकाला तो वो आपकी चटक जाती है, वो आपकी टूट जाती है। आखिरकार ऐसा क्यों होता है? यानी जब आपका पानी जमता है तो जमने के बाद आपके पानी का आयतन जो होता है वो बच्चा बढ़ जाता है। जमने के बाद जो आपका पानी का आयतन होता है वो बढ़ जाता है और इस वजह से बच्चा आपकी कोई भी चीज, पाइप है, बोतल है, वो आपकी क्या होती है, वो आपकी फट जाती है या चटक जाती है। पानी से भरी, अच्छा अगला क्वेश्चन ही आ गया, पानी से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है क्यों? अब ये क्वेश्चन इजी है, अब ये क्वेश्चन आपका इजी है, बताइए। पानी से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है क्यों? क्योंकि जमने पर आपका जल का आयतन जो होता है बच्चा वो आपका बढ़ जाता है। जमने पर जल का आयतन जो होता है बच्चा वो आपका बढ़ जाता है। जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है? जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेल्सियस से गिराकर 3 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाता है? जनरल science कोर्स बेटा रॉकेट science बिल्कुल चलता है, दो क्लास हो चुकी हैं उसकी लाइव, आज तीसरी क्लास है। जिन बच्चों को लेना है वाई चार सौ छियालीस कोड का इस्तेमाल करके आप अभी भी परचेज कर सकते हैं, एनरोल करा सकते हैं। वो बैच बहुत ही बेनिफिशियल होता है बच्चों के लिए। ऐसे ही आठ नौ हज़ार बच्चों ने नहीं खरीदा था ग्रुप डी के एग्जाम के समय पर, तो इफेक्टिव होगा, कुछ अच्छा होगा। और जो पिछला बैच था उससे कहीं ज्यादा बच्चा इफेक्टिव मेरा ये रहेगा आपका रॉकेट science टू का, क्योंकि वो बोलते हैं ना कि कोशिशें ही कामयाब होती हैं। तो जब पहली बार वो बैच मैंने निकाला था तो तब वो मेरी पहली कोशिश थी, मैं भी नई थी, आप भी नए थे, लेकिन अब बच्चे पढ़ चुके हैं। अब दोबारा बच्चे जिन्होंने पहला पढ़ा था वो दोबारा में भी आए हैं, क्योंकि उनको पता है कि कुछ ना कुछ नया तो मैम हमारे लिए इसमें कुछ ना कुछ नया बेसिकली उसमें मिलेगा ही। चलिए, तो होगा क्या बच्चा, सिंपल सी बात है, जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता है आपका जल का आयतन बढ़ता जाता है। यही तो मैंने आपको समझाया है कि जब आपका बर्फ जमती है, पानी से बर्फ बनता है, तो आपका आयतन बढ़ता है। यानी यहाँ पर टेम्परेचर पहले नौ है फिर आपका तीन हुआ है। That's mean कि पहले आपका क्या होगा भाई, पहले आपका बढ़ेगा और फिर बाद में जैसे जैसे टेम्परेचर, जैसे जैसे आपका टेम्परेचर होगा बच्चा वैसे वैसे आपका आयतन बढ़ता जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर जो बच्चा आपका सी है वो आपका सही रहेगा।
क्लियर? ऑप्शन नंबर जो बच्चा आपका सी है वो यहाँ पर आपका सही रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना होता है? बताइए। एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना होगा? यदि कोई भी आपकी नाव है, यदि वो झील में तैर रही है तो बताइए उसको तैरने के लिए पानी का कितना भार बेसिकली उसको हटाना होगा। ठीक है, पानी का कितना भार बेसिकली उसको हटाना होगा। ठीक है, ओके जी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या रहेगा। किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसके तो उस पर कौन सा नियम लागू होता है? जैसे कि मान लिया आपके घर में अभी रजाइयां आप सबने रखी होंगी, तो आपकी मम्मी ने क्या कहा होगा कि रजाई कंबल को एक बार झाड़ झाड़ के इनको सफाई से ढंग से हमें रखना है, है ना? क्यों? और जब उन रजाइयों को या उन कपड़ों को आपने झाड़ा तो आपने देखा यार बड़ी धूल निकल रही है, आपने बोला मम्मी साफ ही करा लेते हैं, है ना, बहुत गंदगी हो गई इनमें, चलो कंबल को धो ही डालते हैं, है ना। उससे पहले तुम्हें फील नहीं आ रहा था कि तुम्हारा कंबल गंदा है, लेकिन जब तुमने झाड़ा और उसमें से धूल बाहर निकली तब तुम्हें ये फील आया। अब जब आपके झाड़ने पर ही धूल बाहर क्यों निकली? जब आपने उसको रखा हुआ था उसमें से धूल अपने आप क्यों नहीं निकली बाहर? कभी आपने सोचा कि जब आप किसी चीज को झाड़ते हो उसमें से तभी आपका मूवमेंट क्यों होता है, तभी उसमें से धूल बाहर क्यों निकलती है? जैसे गांव वगैरह में क्या होता है, खाट होती है ना भाई, खाट है ना, तो क्या बोलते हैं भाई हमारे घर में ऐसे बोलते थे कि खाट को ऐसे डंडे से लेके ऐसे करते थे कि इसको ऐसे ऐसे साफ कर दो, है ना, धूप के सर, धूप जब आपकी होती थी कि उससे जो गंदगी होती है वो बाहर निकल जाएगी। क्योंकि जो आपका कौन सा बच्चा, आपका न्यूटन का जो पहला नियम है, गति की जगह न्यूटन लिखे तो ज्यादा बेहतर है। जो न्यूटन का पहला नियम है वो क्या कहता है कि कोई भी वस्तु अपनी उसी स्थिति को जब तक बरकरार रखती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए, है ना। ये आपका न्यूटन का पहला नियम कहता है, जिसको हम जड़त्व का नियम भी बोलते हैं, है ना। क्योंकि कोई भी वस्तु, जैसे मान लिया आपकी दरी है, उस पर जब तक आप डंडे की मार नहीं पाड़ोगे, नहीं मारोगे तो वो आपका क्या रहेगा बच्चा, अपनी उसी कंडीशन में बनी रहेगी। लेकिन जैसे ही आपने उस पर डंडे की मार को मारा तो वो तुरंत की तुरंत क्या हो जाता है भाई, आपका उस पर एक एक्स्ट्रा कार्य किया, उस पर फोर्स अप्लाई किया है, फोर्स अप्लाई किया तो उसके अंदर जो मोलिक्यूल्स फंसे हुए थे धूल के वो बाहर निकल जाते हैं। ओके, वो आपके बाहर निकल जाते हैं। यानी कि कौन सा आपका गति का कौन सा नियम यहाँ पर बच्चा आपका लागू होगा, गति का पहला नियम की जगह न्यूटन लिखे तो शायद ज्यादा बेहतर रहेगा। चलिए बच्चा, इसी तरह के बेहतरीन क्लासेस के लिए यदि आप लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग क्या करेंगे, अपनी वेबसाइट विजिट करेंगे अड्डा 247। भाई हमारी नहीं है, ये आपकी ही है, ठीक है, आपने ही इस प्लेटफॉर्म को इतना बड़ा बनाया है। ऑल कोर्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर या थ्री डॉट्स मिलेंगे और आप लोग रेलवे सेलेक्ट करेंगे। रेलवे पर जाकर आप लोग RRB ALP का एक लेटेस्ट हमारा बैच है, बट इस बैच में हो सकता है मैं ना पढ़ाऊं। देखो ऐसा हो सकता है कि कुछ बैचेस में बिजी होने के कारण, मेरी ज्यादा क्लासेस होने के कारण आपको कोई दूसरे टीचर पढ़ाए, बट एक जो हमारा ये रेलवे का महापैक है जिस पर आपकी डबल वैलिडिटी ऑन हो गई है, ये वो बच्चे जो पहली बार आए हैं इसको छोड़ने की गलती किसी कीमत पर नहीं करेंगे। वाई चार सौ छियालीस आप लोग कूपन कोड को अप्लाई करेंगे, मात्र एक हजार रुपए में दो साल तक दो हज़ार पच्चीस तक जितनी रेलवे की वैकेंसी आएंगी वो सब इसमें कवर की जाएंगी। टीटीई, आरपीएफ, आपका क्या बच्चा बेसिकली आपका एएलपी टेक्नीशियन, आपका ग्रुप डी, एनटीपीसी, जितनी वैकेंसी निकलेंगी वो सब इसमें दो साल तक टेस्ट सीरीज, जितने भी न्यू एग्जाम पैटर्न यदि आपका बनता है तो उस पर जो भी हमारे नए बैचेज होंगे, क्रैश कोर्स होंगे, वो सब तुमको इसमें फ्री में मिलेंगे। तो इससे ज्यादा अच्छा और बेहतर तुम्हारे लिए कुछ हो नहीं सकता। डबल वैलिडिटी में ज्यादा से ज्यादा फायदा लेने की आप लोग कोशिश किया करो और कूपन कोड एक ही लगाएंगे डिस्काउंट के लिए वाई चार सौ छियालीस। इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नीचे मेरे नाम के साथ एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का लिंक मिलेगा, तो प्लीज आप लोग वहीं से एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, इधर उधर कहीं कुछ सर्च नहीं करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना आप लोग, ठीक है, वहां मेरे नाम के साथ में डाउनलोड ऐप के साथ पीछे मेरा नाम लिखा होगा, उस पर क्लिक करोगे आप डायरेक्ट एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। आपके लिए चीजों को और आसान बनाया जा रहा है। ओके जी, चलिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। फटाफट से रॉकेट science वाले बच्चे मूव करेंगे अब क्लास में।